तो hello friends, welcome to my YouTube channel. Good morning आप सभी को फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं मैं अपने इस यूट्यूब चैनल में AR EDUCATIONAL HUB में। तो जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूं, JCECEB यानी झारखंड कंबाइंड की जो परीक्षा है फ्रेंड्स, वो आप सभी को पता है कि किसी भी तरह से ये नहीं होने वाली थी। आपको पता है फ्रेंड्स, इसका जो डेट है वो फ्रेंड्स बहुत आगे निकल चुका था और सभी ऐसे मान रहे थे कि इसका एग्ज़ाम नहीं होगा, बट ठीक है, अभी तक भी फ्रेंड्स ये भी क्लियर नहीं हुआ है कि बाकी जितने भी एग्ज़ाम हैं इसके, इसके बाकी जितने भी एग्ज़ाम हैं वो होंगे या फिर नहीं होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स अभी इसका एक नोटिफिकेशन जो आया हुआ है मैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ और उसका पूरा प्रोसेस में बात करने वाला हूँ और आगे के जो एग्ज़ाम हैं उसके कितने चांसेस हैं होने के, उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। ठीक है, तो वीडियो के एंड तक प्लीज़ बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल पे और देखते रहें फ्रेंड्स आखिर मैं क्या कहता हूँ आप सभी से। और देखिए फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में पूरा आप लोग के हित में ही बात करूँगा, ऐसा नहीं है कि मैं एक यूट्यूबर की तरह आपको समझाऊँगा, बिल्कुल मैं जो आप सोचते हैं एक स्टूडेंट की तरह, मैं उसी तरह आप लोग से बात करने वाला हूँ फ्रेंड्स। क्योंकि देखिए मैं नहीं चाहता कि आप लोग किसी भी तरह से कन्फ्यूज़ हो और आप लोग कुछ और कुछ गलत डिसीजन ना ले लें, ठीक है। इसलिए मैं आज बात करने वाला हूँ फ्रेंड्स इसी के बारे में, Jharkhand combined competitive examination board, क्योंकि फ्रेंड्स ये इतने विवादों के बाद हो रहा है, आप सभी को पता है नीट जेई भी ख़त्म हो गई है, बहुत ज़्यादा दिन हो चुका है, दिसंबर लास्ट अब ये होने वाला है, लगभग थर्टीन फोर्टीन दिसंबर भी हो गया। और आपको ही पता है फ्रेंड्स अब तो यहाँ से नीट की फॉर्म भी भराना स्टार्ट हो जाती है, फिर अगले सेशन के लिए भी फॉर्म स्टार्ट हो जाती है फिल करना। तो फ्रेंड्स इतने लेट के बाद अब ये एग्ज़ाम हो रही है, तो फ्रेंड्स क्या इसमें क्या क्या न्यू होने वाला है फ्रेंड्स और क्या चेंजेस आएंगे, मैं उसके बारे में बात करूँगा और आगे के जो भी एग्जामिनेशन है इसके, उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में बात करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, अभी एक न्यू नोटिफिकेशन आई है, click here to all application submission JCECEB 2020। तो फ्रेंड झारखंड कंबाइंड के कुछ एग्ज़ाम नहीं हुए थे, आप सभी को पता है, कुछ एग्ज़ाम हुए थे या कुछ एग्ज़ाम मेरिट बेस्ड पे भी हुए थे। तो हम लोग चलिए इस पर टैप करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आए हुए हैं, polytechnic entrance competitive examination PECE 2020, online application for preparation, सब ये यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं फ्रेंड्स। और जो सबसे मेन बात करें हम लोग जिसकी अभी एग्ज़ाम हो रही है फ्रेंड्स, उसका नाम है BSc nursing basic post basic entrance competitive examination 2020। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हो ये एग्ज़ाम पेंडिंग थी, ये एग्ज़ाम पेंडिंग थी, ये एग्ज़ाम पेंडिंग है, ये एग्ज़ाम पेंडिंग है, ये, ये जितने भी एग्ज़ाम है फ्रेंड्स ये सारे अभी पेंडिंग है, ये सारे एग्ज़ाम अभी तक नहीं लिए गए हैं फ्रेंड्स। सिचुएशन जो भी हो, आप सभी को पता है कोरोना संकट काल में अभी भी कोरोना बढ़ रहा है और कहीं ना कहीं बढ़ता ही जा रहा है कोरोना अभी, ठीक है, और कहीं ना कहीं घट भी रहा है कोरोना फ्रेंड्स, इस वजह से सब कुछ अब खुल गया है। आप सभी को पता है स्कूल कॉलेज सभी बंद है, ऐसे समय में बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं अभी। ये एक तरह से अच्छे भी है फ्रेंड्स, क्योंकि बच्चे भी ऑनलाइन पढ़ाई भी कर पा रहे हैं और अपने घरों में स्वच्छ, अ, अच्छे से रह भी पा रहे हैं। बट यहाँ पे एग्ज़ाम की बात आती है तो कुछ एग्ज़ाम जो हैं वो तो ऑनलाइन हो जाते हैं, बट यहाँ पर कुछ एग्ज़ाम ऐसे भी होते हैं जो ऑफलाइन लेना ही ज़रूरी होता है। जैसे नीट एग्ज़ाम हो गया, वो ऑनलाइन नहीं हो सकता था, इसलिए उसे ऑफलाइन लिया गया। तो फ्रेंड जैसा कि मैं आपको बता दूं, jceceb ने यहाँ पर घोषित किया है कि bsc nursing बेस जो बेसिक पोस्ट बेसिक और एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, ये फ्रेंड्स इसकी एग्ज़ाम ली जाएगी, इसकी एग्ज़ाम ली जाएगी और उसका एग्ज़ाम फ्रेंड्स 16 दिसंबर को लिया जाएगा। 16 दिसंबर को लगभग 1 से 2 दिन का टाइम इसमें बचा हुआ है फ्रेंड्स, और इसमें अब एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन, ऑप्शन आ रहा है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स बाकी एग्जामिनेशन की। तो देखिए मेरे अनुसार आपको लगता है कि हाँ ये एग्ज़ाम ले ली गई है तो बाकी एग्जामिनेशन भी होंगे, तो जाहिर सी बात है फ्रेंड्स ये कंफर्म है कि हाँ बाकी भी एग्ज़ाम हो सकते हैं, चांसेस हैं इसमें भी फ्रेंड्स, इसमें भी चांसेस हैं, 80% तक लगभग चांसेस हैं कि ये सब भी एग्ज़ाम ले ली जाएंगी, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है सभी बच्चे इसमें उम्मीद करके रखे थे, कुछ बच्चे ड्रॉप भी ले लिए थे और वो अपना एडमिशन कहीं नहीं करवा पाए थे। तो ऐसे सिचुएशन में jceceb ने भी उनके लिए बहुत बढ़िया खुशखबरी दी हुई है कि आप लोग भी अब एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है, आप लोग भी एग्ज़ाम दे सकते हो, जो भी ड्रॉपर थे वो एग्ज़ाम दे सकते हो, और जिन्होंने कॉलेज ले लिया उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप भी एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर चांसेस ये बन रहे हैं कि फ्रेंड्स आप लोग का जो ये सब एग्ज़ाम भी है वो पारा मेडिकल का एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव हो या फिर एग्रीकल्चर वाला, फॉरेस्ट्री वाला हो, ये सब एग्ज़ाम भी होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मेरा आप लोग से बस यही कहूँगा कि आप लोग पढ़ाई करना स्टार्ट कीजिए, आप लोग टाइम ज़्यादा वेस्ट मत कीजिए इस ये सब पे, क्योंकि फ्रेंड्स आपको ही पता है अगर एग्ज़ाम हो जाता है और अगर आपको कुछ लिख नहीं पाओगे तो जाहिर सी बात है आपका फिर वेट करना कोई, कोई भी इसमें कोई बात नहीं हुआ, आप जो इतना वेट किए थे वो आपको फ़ायदा ही नहीं आएगा। इसलिए आप मेरा आप लोग से नम्र निवेदन है कि आप लोग अपना पढ़ाई शुरू कर दीजिए, ठीक है। और दूसरी बात मैं आपसे एक और बात कह दूं, देखिए जेन्युइन बात मैं कहूँगा, आप लोग सबसे पहले इस पे इतना फोकस मत कीजिए, ये सब पे इतना फोकस मत कीजिए, क्योंकि देखिए नीट में मात्र 4 या फिफ्थ मंथ बाकी हैं, तो आप प्लीज़ अपने नीट पे ध्यान देंगे। फिफ्थ मंथ बाकी है नीट में, तो आप अपने नीट पे ध्यान देंगे, ठीक है। इस एग्ज़ाम को देना है, इस एग्ज़ाम को देना है, जैसे भी आपको हो सके इसको क्रैक कर जाना है, बट इसी को लेकर अगर पढ़ना स्टार्ट कर दोगे तो आगे का जो नीट एग्ज़ाम है ना, जो आगे का नीट एग्ज़ाम है वो आप उसमें प्रॉब्लम फंस जाओगे, ठीक है, उसमें आप प्रॉब्लम में फंस जाओगे। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं करना है, आपको इसको भी एग्ज़ाम देना है और इसको तो ज़्यादा ज़्यादा इसको फ्रेंड्स आपको चांसेस देना पड़ेगा कि हाँ हमको नीट क्वालिफाई करना है, ठीक है। इसलिए नीट के बेसिस से पढ़िए और नीट क्वालिफाई कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी ये सब एग्ज़ाम तो अपने होते रहेंगे फ्रेंड्स, ये तो सेकंड ऑप्शन आप लोग के लिए भी हो गया। कोई बच्चा ऐसा तो नहीं है ना कि वो डायरेक्ट चाहता है कि मुझे jceceb में एडमिशन मिले, मुझे नीट ना मिले, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आपका ज़्यादा ज़्यादा चांसेस होने चाहिए कि हाँ मेरा नीट में मार्क्स अच्छा आए, ठीक है। ये एग्ज़ाम जैसा जाए हम इसके देंगे, हम इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, जैसा जाए हमारा एग्ज़ाम हम इसको देंगे और क्वालिफाई भी करेंगे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यही कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस थी, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देखिए bsc nursing यहाँ पर मैंने यहाँ पर डाला। अब देखिए यहाँ पर एप्लीकेशन जो डेट है फ्रेंड्स वो था 14 अगस्त टू 14 सितंबर, यानी लगभग एक एक मंथ का डिफरेंस यहाँ पर और एक मंथ का चांसेस दिया था। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अब ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड एडमिट कार्ड का। यहाँ पर अपना आप लॉगिन कीजिएगा, लॉगिन आईडी डालिएगा और पासवर्ड डालिएगा, तो फ्रेंड्स यहाँ से आपका लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। और वैसे ही अगर हम लोग दूसरा का चेक करें, जैसा कि मैं यहाँ पर चेक करके आपको दिखाता हूँ, जैसे कि मैं आपको पारा मेडिकल के यहाँ पर एग्जामिनेशन कॉम्पिटिटिव का दिखलाता हूँ, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर अभी ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पर अभी ऑप्शन आ रहा है न्यू रजिस्ट्रेशन का और एग्जिटिंग यूज़र और फॉरगेट यूज़र, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अभी ऑप्शन नहीं आ रहा है आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का। आप इंतजार कीजिए फ्रेंड्स, अगर इसका भी ऑप्शन आता है तो मैं आपको इसके लिए बता दूंगा, ठीक है। और इसके जो भी प्रोसेस होगा मैं वो भी आपको बता दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल पे जो न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड्स आप सभी को। आप लोग अच्छे से एग्जाम देना और अच्छे से लिखना फ्रेंड्स, ठीक है। Best of luck.